सिक्री गंज थाना च्छेतरे इलाके के सिक्री गंज खजनी रोड के किनारे जद्दुपटी गाउं के पास अंडा फार्म के समीप नौजात बच्चे का सरकटा हुआ शौ मिला है कुछ ग्रामीन उसी रास्ते से जा रहे थे उनी की सूषना पर सिक्री गंज पुलिस मौके पर पहुची बच्चे का कटा सिर्विले के बाद आनन फानन में पहुची पुलिस ने कटे हुए सिर की सिनाक्त अस्तानी लोगों से कराई लेकिन सिनाक्त नहीं हो सकी जिसके बाद पुलिस धड़ की तलास में जुट गई है गटना की सूशना पर पहुचे स्पी साउथ अरुन कुमार सिंग सीओ खर्जनी अनिल कुमार सिंग थाना इंचार्ज रमेश कुश्वा सहित तमाम पुलिस फोर्स मौके पर मौझूद रही एसपी साउथ अरुन कुमार सिंग ने बताया कि सिर्कटे बच्चे की सिनाक्त करने की कोशिश की लेकिन सिनाक्त नहीं हो सकी कटे सिर्की पंचनामा करा कर पोस्मौटम के लिए भीजा गया है पुलिस सिर्कटे बच्चे के धड़ की तलास में जुटी हुई है इस सम्मंद में गुर्यपूर नियुस से बात करते वे स्पी साउथ अरुन कुमार सिंग ने कहा एक जब देखने कि लगता है कि बहुत सार्फ चीज से कटा गया है कि अइसे कटा है क्या कटा वहां कोई उंड भी ऐसे नहीं लगए जैसे लगए बंद हो चुकिए और सडक से इस तरह से किनारे है जैसे कि किसी चलती गाड़ी से किसी ने घाड़ी धीमा थिया और धीरे से लुड़का दिया फेकने की विबात है और ये डेड़ दो बजे के आसपास लोगों ने देखा है जब कि उसी के सामने पोल्टी फार्म बाले के अंडे का काउंटर भी है अगल वगल विजोती नौर दुगाने है इनमेरी जिलान है इन लों का सब सबेरे से तो कुछ ऐसा आना जाना सबका है कस्तमर आते जाते हैं अचानक फेर दो वजे उनोने लेखा तो बताया है मैं भी मौकित देखाता है ऐसा लग रहा है कि यह कहीं और से ला गर करके में तुल सड़क पर डाला गया है इस संभाना से भी इंकार नहीं किया जा सकता है कि कहीं नौजात कि हर्तिया की गई और यहां थड़ अलग करके फड़ यहां डाला लिया या फिर मुर्ट्यू के बाद कर भी कोई बच्चों का प्रभाह कर दिया ज़ता है जल प्रभाह या रवब कर दिया ज़ता है लेकिं जानवरों जवारा अगर ले जाया गया होता तो थोड़ा सा उस मुकदमा उसमें दर्श कर लिया गया है बना मग्या को स्मार्टम के लिए उसे की जा जा रहा है और इस पारे में पूरा पता किया जाएगा है कोई बच्चा से हमें हमारे पास सर है कि तो सर्क से और मुवी में जो आप से बता रहा हूं तो डाक्टर लोग बताएं लेकि वच्चा बिल्कुल नवजात जैसा है एक दो तीन तीन दिन का हो सकता इससे ज़्यादा लगी नहीं का रहा है सरके देख उसके बाल घने है कुछ बच्चे पैदा होते हैं तो कि घने लोते हैं लेकिन उसकी इस्किन और ओठ और आखें बता रहे हैं कि बच्चा बिल्कुल अभी नवजाती ही था ऐसा क्यों है कहां से ही यह सारी जीजें अब आगे हमारे लिए बड़ा पत्चनोटी का भीश है उसको पता लोगा है